किटनी ज्यादा सौफ्ट होती है, कितनी ज्यादा माइल्ड होती है, इसलिए उनके स्किन को संजोकर लखने के लिए हम अपसर बेवी लोशन का ही प्रियोग करते हैं और किसी अन्य चीजा का प्रियोग नहीं करते हैं लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते चले जाते हैं अपनी स्किन के गदर कर नापमानों भोल ही जाते हैं और हमारी खुबसूरती गायब हो जाती है आई जानते हैं कि अगर आपको भी हमेशा खुबसूरत दिखाई देना है तो आप बेबी लोशन का इस्तमान कैसे कर सकती हैं टिप नमबर बन अगर आप अपने चहरे पर और अपनी बॉड़ी पर बेबी लोशन का प्रियोग करती हैं तो ऐसा करने से मुहासे नहीं होते हैं बेबी लोशन के अंदर कई ऐसे कंटेंट होते हैं जो छोटे शिशुओं के चहरे को और उनकी बॉड़ी को संजोने के लिए होते हैं और इसी की वज़़े से इनकी तवचाओं के रोमचिदर ब्लॉक नहीं होते हैं इसलिए अगर आप बेबी लोशन से अपने चहरे पर मसाज करती हैं तो आपकी तवचा के रोमचिदर भी ब्लॉक नहीं होंगे और मुहासों की समस्या कम से कम होगी टिप नमबर टू ट्वेंटी की एज में हमें अपने चहरे की बहुत ज्यादा कद्र करनी परती है ताकि आने वाले समय में हमें समय से पहले ही भुड़ापा ना छू सके इसलिए अगर आप 20 की उम्र के आस पास हैं तो भी आप बेबी लोशन ज़रूर लगाएं क्योंकि ये आपकी तवचा की देख रेक करने के लिए बेस्ट आप्शन है तिप नमबर ट्री बेवी लोशन का प्रियूख आप कर सकती हैं लेकिन केवल चहरे और नाजोग चीजों के लिए मान दीजिए कि आप उसे अपनी हतेलियों पर लगा सकती है या फिर पैरों के तल्गों पर लगा सकती है या फिर चेहरे पर, पुरी बोडी पर बेबी लोशन का प्रियोख ना करें टिप नमबर 4, अगर आपके स्केन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो यकीनन आप अपनी स्केन पर बहुत ज़्यादा ब्यूटी प्रोडक्स का इस्तेमाल नहीं कर पाती होंगी कभी-कभी मॉस्चर आइजर का इस्तेमाल भी नहीं कर पाती होंगी अगर आपके साथ ये समस्या है तो आप बेबी लोशन का इस्तेमाल कर सकती है सो दोस्तों ये है कुछ फायडे और इसके रिजर्स जो बेबी लोशन से किसी को भी मिल सकते हैं तो आप इसे ट्राय जरूर कर सकती है मेरी ब्यूटी से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सबस्क्राइब कीजिए